नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। मैं हूं विकास कुमार। प्रधानमंत्री Narendra Modi NASSCOM technology and leadership forum यानी NTLF को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए संबोधित किया। इस साल के आयोजन का विषय है शेपिंग द फ्यूचर टूवार्ड्स ए बेटर नॉर्मल। इसमें 30 से अधिक देशों के 1600 प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया है और तीन दिन के आयोजन के दौरान 30 से ज़्यादा उत्पाद दिखाए जाएंगे। इस मौके पर पीएम मोदी ने कोरोना वायरस लॉकडाउन के बावजूद भी दो फीसदी की विकास दर हासिल करने को लेकर IT industry की जमकर तारीफ की। उन्होंने कहा कि ये ऐसा समय है जब दुनिया भारत को पहले से ज़्यादा उम्मीद और भरोसे के साथ देख रही है। कोरोना के दौरान हमारे ज्ञान विज्ञान और हमारी टेक्नोलॉजी ने खुद को साबित किया है। एक समय पर कोरोना की वजह से सभी क्षेत्र प्रभावित थे। IT sector ने दो फीसदी की वृद्धि की। ये सराहना के काबिल है कि देश ने प्रौद्योगिकी और तकनीकी क्षेत्र में राजस्व में उस समय चार बिलियन डॉलर का इजाफा किया जब सभी क्षेत्रों में गिरावट का दौर जारी था। सभी डाटा और इंडेक्स ने बताया कि IT sector में हो रही वृद्धि नए रिकॉर्ड्स बना रही है। फोरम में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि आज हम दुनिया के अनेक देशों को मेड इन इंडिया वैक्सीन दे रहे हैं। आत्मनिर्भर भारत के बड़े सेंटर आज देश के टीयर टू, टीयर थ्री शहर बनते जा रहे हैं। देश के इन छोटे शहरों के युवा अद्भुत इनोवेटर के रूप में सामने आ रहे हैं। सरकार का फोकस भी इन छोटे शहरों में बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर के निर्माण पर है। पीएम मोदी ने बताया कि पिछले साल में IT industry की ओर से जो प्रोडक्ट और सॉल्यूशन विकसित किए गए वो अब शासन का हिस्सा बन गए हैं। विशेष तौर पर डिजिटल इंडिया मिशन में तकनीकी ने आम आदमी को सशक्त बनाया है और सरकार ने उसे प्रत्यक्ष तौर पर जोड़ा है। प्रधानमंत्री मोदी ने आगे कहा कि पिछले तीन से चार सालों में भारत में डिजिटल ट्रांजैक्शन में उछाल आया है। जितना ज़्यादा डिजिटल ट्रांजैक्शन होगा उतना ही कम भ्रष्टाचार और काला धन सामने आएगा। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए वन इंडिया के साथ।